Hi guys, welcome back to Bhojpuri Chillies. मैं हूं रुधीर। कैसे हैं आप लोग? गाइस आज हम लोग देखने वाले हैं झंड जी एक्स्ट्रा चैनल से हर हर गंगे Pawan Singh poster review Jhand ji. Start करते हैं वीडियो। इसकी Orginal Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Do check it out. Let's start the video.
हाँ जी, क्या हाल है?
बवाल है।
ठीक है दोस्तों, वैसे तो आज मैं वीडियो नहीं बनाने वाला था, बहुत आलस लग रहा था सुबह से और मैं चद्दर टान के सोया हुआ था। बट अपने पवन भैया कहाँ सोने देने वाले हैं।
वो कहाँ सोने देने वाले हैं?
सोकर जब उठा तो देखा सोशल मीडिया पर पवन सिंह गर्दा फाड़े हुए हैं।
ओहो
गर्मी के सीजन में बारिश हो रही है और उस बारिश में पवन सिंह गर्दा गर्दा मचाए हुए हैं।
ओहो
यहाँ पवन सिंह की आने वाली फिल्म हर हर गंगे का दूसरा पोस्टर रिलीज कर दिया गया है। हालांकि इससे पहले इस फिल्म का मोशन पोस्टर लॉन्च किया जा चुका है, बट वो मोशन पोस्टर मुझे बहुत बकवास लगा था। बहुत ही थर्ड क्लास की एडिटिंग उसमें की गई थी और मैंने उस पर एक वीडियो बनाया था और ये सारी बातें मैंने बताई थी। कसम से बता रहा हूँ, इतना डिसअपॉइंटेड मैं अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं हुआ था। इतना नकली पोस्टर कौन शेयर करता है यार। शायद इसी को कमियां निकालना कहते हैं, जो हम जैसे तेरह बाई तेरह के कमरे में बैठ करके दो कौड़ी के यूट्यूबर अक्सर करते रहते हैं।
बट मुझे लगता है, हाँ, सॉरी। क्या
बट सहृदय धन्यवाद उन दो कौड़ी के यूट्यूबरों को जिन्होंने उस मोशन पोस्टर में कमियां निकाली। उनके इस दो कौड़ी के काम को सीरियस लिया गया और पहले वाले मोशन पोस्टर से इस बार हंड्रेड टाइम नहीं, थाउजेंड टाइम नहीं, millions of time better poster release किया गया है।
ये वाह,
This is the power of दो कौड़ी का यूट्यूबर। इस बार जो पोस्टर रिलीज किया गया है वो पहले वाले मोशन पोस्टर से हजार गुना नहीं लाखों गुना बेहतर है। पहला जो मोशन पोस्टर आया था उसे देखने के बाद ऐसा लग रहा था कि यार ये सब मजाक कर रहे हैं, कोई पैन ऑन इंडिया फिल्म नहीं आ रही है, कोई पाँच छह भाषाओं में रिलीज नहीं होने वाली है, पैन इंडिया फिल्म का ऐसा पोस्टर होगा। तो मुझे ये सब कुछ मजाक लग रहा था। बट ये वाला पोस्टर देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि ना मुन्ना ना, मजाक नहीं है ये, ये वाकई में एक बड़ा धमाका होने वाला है, क्योंकि ये पोस्टर देखने के बाद यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये फिल्म कितना लार्जर होने वाली है।
कुछ तो बात है। यस,
इस पोस्ट के तिनके तिनके पर पहले वाले मोशन पोस्टर से हंड्रेड टाइम बेटर काम किया गया है। अच्छे तरीके से बैकग्राउंड को ब्लर किया गया है और पवन सिंह का फेस एक्सप्रेशन देखकर भी लगता है कि पवन सिंह सच में दौड़ रहे हैं, क्योंकि पहले वाले मोशन पोस्टर में जो पवन सिंह का एक्सप्रेशन था वो कहीं से भी उस सिचुएशन के हिसाब से मैच नहीं हो रहा था।
हम्म। आ, नहीं।
पहले वाले मोशन पोस्टर में पवन सिंह के कंधे पर मगरमच्छ था और उनका फेस का एक्सप्रेशन ऐसा था जैसे किसी ने पीछे से धक्का मार दिया हो। बट इस बार उन सारी कमियों पर बेटर ध्यान दिया गया है और एक बढ़िया पोस्टर निकल के आया है। इस पोस्टर में पवन सिंह का अगर आप फैशन भी देखेंगे, उनके कपड़े का डिज़ाइन भी देखेंगे तो वो भी बढ़िया लग रहा है। इस पोस्ट में पवन सिंह के कपड़े का जो डिज़ाइन है वो इस फिल्म को एक अलग होने का एहसास कराता है, क्योंकि pant, shirt, suit, belt, tie वो तो हर फिल्म में होता है। पवन सिंह के हाथ में कुल्हाड़ी देखकर ऐसा लगता है कि इस फिल्म में एक्शन भी ज़बरदस्त होने वाला है और इस फिल्म के सारे कैरेक्टर आपको नॉर्मल फिल्मों से बिल्कुल अलग दिखने वाले हैं।
ज़बरदस्त होने वाला है।
पवन सिंह का जो ड्रेसिंग सेंस है इसे देख करके ऐसा लगता है कि इस फिल्म की जो कहानी है वो आज के समय की नहीं होगी। शायद ये फिल्म किसी दूसरी मानव सभ्यता की हो सकती है या फिर सौ या हजार साल पुराने इतिहास पर ये फिल्म बेस्ड हो सकती है, क्योंकि पवन सिंह का फैशन भी अगर देखें तो दोनों कान में बाली, गले में लॉकेट, हाथ में ताबीज और गट्टे में कलावा, हाथ में कुल्हाड़ी, ये सब कुछ ये दर्शाता है कि इस फिल्म की कहानी शायद आज की नहीं होगी, क्योंकि आज के ज़माने में शायद ऐसा फैशन कोई करता नहीं है। आज तो सब वेस्टर्नाइज हो गए हैं, है ना, शर्ट हो, टाई हो, बेल्ट हो, जूता हो, मोजा हो। खैर, तो इस पोस्टर के बारे में मेरा फाइनल ओपिनियन ये है कि पहले वाले मोशन पोस्टर से ये millions of time better poster है।
और बैकग्राउंड म्यूज़िक वो इस पोस्टर को और अच्छा बना रहा है।
और जितने भी यूट्यूबर लोग हैं जो ऐसी चीज़ों पर रिव्यू या रिएक्शन देते हैं, मैं उन सभी लोगों से कहना चाहूँगा कि भाई कहीं पर भी कुछ भी अगर कमी दिखे तो उन कमियों को गिनाओ, क्योंकि अगर कमियां नहीं गिनाओगे तो मेकर सीरियस नहीं लेंगे। फिर जैसा मोशन पोस्टर आया वैसा ये पोस्टर भी आता, फिर वैसा ही टीजर आता, फिर वैसा ही ट्रेलर आता और फिल्म कब आती और निकल जाती किसी को पता भी नहीं चलता।
पता नहीं चलता।
लेकिन जब आप कमियां गिनाओगे तो उस पर काम होगा, वो चीज़ें बेटर होंगी, और जब वो चीज़ें बेटर होंगी तो उस पर चर्चा होगी, चर्चा होगी तो बहस होगी, बहस होगी तो मुंह खुलेंगे, और जब मुंह से बात निकलेगी तो वो दूर तक जाएगी और फिर दूर वाले भोजपुरी को लेकर सीरियस होंगे, और जब सीरियस होंगे तो सिनेमा हॉल तक पहुंचेंगे, और जब सिनेमा हॉल तक पहुंचेंगे तो फिर भोजपुरी के अच्छे दिन
सही बात। सुनेंगे। आएँगे।
आएंगे। इसीलिए किसी भी ट्रेलर, किसी भी फिल्म या किसी भी पोस्टर में जो भी कमी दिखे उसे बेझिझक गिनाओ। कई यूट्यूबर ऐसे हैं जो एक तरफा एक स्टार के फेवर में बात करते हैं और दूसरे स्टार को मतलब हमेशा डाउनग्रेड दिखाते हैं। उनसे भी मैं यही कहूँगा कि भाई आपके स्टार की भी कोई फिल्म आए, ट्रेलर आए या टीजर आए, तो ये मत सोचो कि मैं उनके फिल्म में कुछ कमियां निकाल दूंगा तो उनका अपमान हो जाएगा। नहीं भाई, जब आप कमियां निकालोगे तो आपका स्टार उसमें सुधार करेगा और जब वो सुधार करेगा तो और निखर के वो सामने आएगा और इसमें आपके स्टार की ही भलाई है। तो कुल मिला करके कमी को अगर आप कमी बताते हैं तो आप उसका फ़ायदा ही कर रहे हैं, नुकसान नहीं। और उसके साथ साथ भोजपुरी इंडस्ट्री का जो फ़ायदा है वो तो होगा ही होगा। और जब इंडस्ट्री आगे बढ़ेगी तो पीछे पीछे आप भी बढ़ोगे कि नहीं बढ़ोगे, क्योंकि आप भी उसी इंडस्ट्री के बारे में बात करते हो।
ऑफ कोर्स। हम्म।
आप चाहते हो इंडस्ट्री कुएं का मेढक बन के रह जाए और आप उसके पीछे पीछे घूमते रहो, चाहते हो आप? आप नहीं चाहते हो हमारी इंडस्ट्री भी समुद्र में तैरे और हमारी गिनती भी बड़े यूट्यूबरों में हो।
बिल्कुल।
आज आपकी क्या गिनती है? तेरह बाई तेरह के कमरे में बैठ करके दो हज़ार कमाने वाले दो कौड़ी के यूट्यूबर हो, that's it. इससे बाहर निकलना है कि नहीं निकलना है? उसके लिए कमियां निकालनी पड़ेगी, कमियां गिनानी पड़ेगी, सुधार करवाना पड़ेगा, इंडस्ट्री आगे बढ़ानी पड़ेगी, तभी पीछे पीछे आप भी जाओगे।
बट जो जेन्युइन कमियां हों वो, ये नहीं कि फालतू में बोल रहे हैं।
ओके, खैर बाकी आपकी समझ के ऊपर है, आप जैसे चाहो वैसे कर सकते हो। बाकी आप लोग बताना कि ये रिव्यू आपको कैसा लगा, पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, और मेरे किसी बात से असहमत हो तो मुझे comment में बता सकते हो। उसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे INSTAGRAM का लिंक है, वहाँ पर भी आओ, कोई बात बात करनी हो तो। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
ओके यार, यहाँ पे ये वीडियो ख़त्म। एंड मुझे तो ये आ, मतलब जो रिव्यू था Jhand G का वो बहुत ही ज़्यादा जेन्युइन, रॉ और काफ़ी हद तक केयरिंग लगा, ठीक है। क्योंकि यार देखो, हर किसी की भलाई के बारे में ना हर कोई नहीं सोचता है, है ना। मतलब दूसरे का क्या, लोग सिर्फ ये सोचते हैं अरे हमारा काम बनता भाड़ में जाए जनता, ठीक है। मतलब बस अपना काम देखेंगे कि हाँ हम ज़बरदस्त बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, मिर्ची लगाकर बोल रहे हैं, तड़का मार के बोल रहे हैं, कुछ भी करके बोल रहे हैं, बस मसालेदार बोले, ऐसा बोले कि हाँ बस हमारा वीडियो चलना चाहिए, बाकी किसी का नुकसान हो रहा है या किसी का मतलब आ, क्या बोलते हैं, कि, किसी के काम में सुधार हो रहा है नहीं हो रहा है, उससे कोई मतलब नहीं है। बट यहाँ पर Jhand G ने इस ए, एक पोस्टर के बारे में इतना हर एक चीज़ बताया, ठीक है। उनके ड्रेसिंग सेंस से लेकर उनके एक्सप्रेशन को, उनके आ, मतलब ये फिल्म किस एरा की होने वाली है वो भी बताया, आ, क्या इसमें खासियत है वो भी बहुत अच्छी तरीके से इन्होंने मतलब।
बहुत अच्छी तरह से स्पॉट किया उस चीज़ को कि हाँ क्या अच्छी बातें हैं पिछले वाले मोशन पोस्टर से इस पोस्टर को कंपैरिजन करके बहुत अच्छी तरीके से झंड जी ने बताया, ठीक है। अभी ये चीज़ बहुत नेचुरल हो गई है, लोग अब जाकर खुलकर बोलने लगे हैं, है ना। पहले ऐसा होता था जब इंटरनेट से थोड़ा सा पहले का टाइम, मतलब इंटरनेट जब नया नया आया था, लो, सभी लोगों के पास जब मोबाइल नहीं होता था, तब ऐसा होता था कि हाँ फिल्म स्टार हो या कोई भी मतलब बड़ा इंसान हो तो लोग उसके पीछे अंधों की तरह भागते थे, ठीक है, बिल्कुल बेतहाशा भाग रहे हैं। जो फिल्म स्टार ने कह दिया, जो इंटरव्यू आपने टीवी पे देख लिया वही सच है, है ना। एक मुखौटा सा पहन कर रखते थे पहले, बट अब क्या हो गया है, अब मोबाइल का ज़माना हो गया है, इंट, फास्ट इंटरनेट का ज़माना हो गया है, आपको हर एक चीज़, हर एक अपडेट तुरंत मिल जाती है। तो वो जो मुखौटा था ना वो उतर चुका है, ठीक है। आपको आ, सही और गलत में आ, आ, अंतर करते देर नहीं लगती है। तो कम से कम अपना जेन्युइन जो आपकी राय है वो आप रखने में हिचकिचाओ मत, ठीक है, कि हाँ नहीं इनकी अगर हम बुराई कर देंगे तो ये गुस्सा हो जाएंगे। भाई बुराई तब करो जब बुरा कहने वाला कुछ हो, ठीक है। लाइक इन्होंने कहा कि अपनी कमियों को ज़रूर बताओ, है ना, कि हाँ इस ट्रेलर में क्या बुरा था, क्या अच्छा था, क्या नहीं था। तो वो चीज़ें बताने का एक ही मकसद है कि काम में और ज़्यादा सुधार हो, है ना। भाई हम अंधों की तरह किसी के पीछे नहीं भाग भाग सकते, ठीक है, और ना ही आज की जनता अब भागती है। तो अगर हम आज के समय में टाइम में आ, मतलब कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ेंगे, लाइक जो नेचुरल सोसाइटी <laughs> चल रही है उसके साथ आगे बढ़ेंगे तो ही तो और अच्छी ग्रोथ कर पाएंगे। अदर इंडस्ट्रीज़ के साथ अगर हमें कंपैरिजन करना है, उनके साथ रेस में आगे बढ़ना है, है ना, बराबरी करनी है या फिर उससे आगे जाना है, तो कम से कम हमें अपडेट रहना पड़ेगा। हमें हर एक चीज़ को पॉइंट आउट करना पड़ेगा कि हाँ ये चीज़ क्या अच्छी है और ये इससे और अच्छी हो सकती थी, ठीक है, ये रखना पड़ेगा। सो यार I hope आप लोग को रिएक्शन पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो then please like और शेयर ज़रूर करना। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.